Hello friends, welcome to ACS your education mentor. Friends, आज का ये सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी मेडिकल के एस्पिरेंट्स के लिए। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि इस साल 2019 में सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन आए हैं NEET में। लगभग 15 लाख से भी ज़्यादा बच्चों ने NEET का एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है। पंद्रह लाख उन्नीस हज़ार बच्चों ने NEET के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल किया है। तो जैसे कि एक हमारे पास एक डाटा है, एक रिकॉर्ड है प्रीवियस ईयर का, हम जैसे रिसर्च करते हैं कि हर साल लगभग 45 से 50 परसेंट बच्चा ऐसा होता है जो इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाता है। तो इस चीज़ को अगर हम देखते हैं तो इससे हमको ये पता चलता है कि 15 लाख में कम से कम 8 लाख तो स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो इस NEET के एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे। और वो स्टूडेंट्स, स्वाभाविक सी बात है कि NEET के एग्ज़ाम को इसीलिए फिल कर रहे हैं because वो कैरियर में कुछ करना चाहते हैं, वो क्लास ट्वेल्थ पास कर चुके हैं और आगे अपने कैरियर में कुछ ऐसे कोर्सेज ले करना चाहते हैं जिससे उनका कैरियर ग्रोथ की तरफ बढ़ जाए। बट इसमें से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो NEET के एग्ज़ाम को देते हैं उनमें से मैक्सिमम स्टूडेंट्स का तो ये रहता है कि लाइक उनको मॉडर्न मेडिसिन से करना है, यानी कि लाइक एमबीबीएस करना है। बट अगर हम India में total number of MBBS seats को देखते हैं, इंक्लूडिंग उसमें चाहे हम सारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ को, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज को और जो ऑटोनॉमस बॉडी हैं जैसे कि एम्स है या जिपमार है, इन सारी सीटों को भी कंक्लूड कर लेते हैं, तब भी India में पैंसठ हज़ार से कम एमबीबीएस की सीटें एज ऑफ नाउ अवेलेबल है। तो ऐसे में एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन निकल के बाहर आता है और एक मेजर प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट के सामने कि अगर हम किसी भी रीज़न से एमबीबीएस में एडमिशन नहीं ले पाते हैं, बिकॉज इससे तो ये चीज़, इस चीज़ से ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गया कि लाइक जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है उसमें से लाइक दस परसेंट से भी कम ही बच्चों का एमबीबीएस में एडमिशन हो पाएगा India के अंदर। तो बाकी के जो रिमेनिंग स्टूडेंट्स हैं वो क्या करेंगे, उनको क्या करना चाहिए। तो आप लोग के लिए बेसिकली ये आज का सेशन है जो स्टूडेंट्स एमबीबीएस को मिस कर देते हैं, या तो हाई उनका नंबर नहीं आता है कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अलॉट नहीं हो पाता है, और उसके बाद जो मेजर एक रीज़न आता है कि अगर प्राइवेट कॉलेज में पढ़ने की बारी आती है तो tuition fees are very much high. अगर हम बात करते हैं मेडिकल एजुकेशन खास करके मॉडर्न मेडिसिन के कोर्स के बारे में, तो ये India का सबसे महंगा कोर्स है आज की डेट में अगर देखा जाए तो। तो जिस जो एक मेजर रीज़न है जिसकी वजह से ज़्यादातर बच्चे इसमें एडमिशन नहीं लेके आ पाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में हमको ये देखना चाहिए कि अगर हम एमबीबीएस नहीं कर पा रहे हैं, एमबीबीएस भी एक कोर्स है, ऐसा नहीं है कि एमबीबीएस करके ही हम सक्सेस पा सकते हैं। तो और ऐसे कौन से कोर्सेज़ हैं जिसको हम करके हम अपना कैरियर ग्रोथ चार्ट आगे की तरफ बढ़ा सकते हैं और <clears throat> मेडिकल साइंस में अच्छी प्रोग्रेस कर सकते हैं और अच्छी ग्रोथ और अच्छी सक्सेस पा सकते हैं। सो बेसिकली हम डिस्कस करेंगे अगर हम किसी भी रीज़न से एमबीबीएस नहीं कर पा रहे हैं या अगर हम एमबीबीएस नहीं भी करना चाहते हैं, अगर हम ये चाहते हैं कि हम देखना चाहते हैं कि कौन-कौन से कोर्सेज हैं जो आपका साइंस लेने के बाद, खासकर साइंस में अगर आप <clears throat> बायोलॉजी लेके चलते हो तो बायोलॉजी लेने के बाद हम क्लास ट्वेल्व के बाद क्या-क्या कर सकते हैं। तो ऐसे में ऐसे रिसर्च करते हैं तो हमने अराउंड फोर्टीन ऐसे सब्जेक्ट्स निकाले हैं। बहुत बड़ा स्कोप है, पंद्रह लाख स्टूडेंट है तो पंद्रह लाख स्टूडेंट के लिए चौदह ऐसे सब्जेक्ट्स हैं, चौदह ऐसे कोर्स हैं जिसको आप करके अपना कैरियर चार्ट आगे बढ़ा सकते हो और लाइफ में अच्छी सक्सेस पा सकते हो। तो अगर हम बात करते हैं कि पहले कोर्सेज में, तो हम यहाँ पे पहला कोर्स करते हैं जैसे कि एक आपका एम बी बी एस होता है। एम बी बी एस आपका एक मॉडर्न मेडिसिन का कोर्स होता है। उसके जस्ट अपोजिट अगर मॉडर्न मेडिसिन में देखते हैं तो वो एक कोर्स आता है B V S C plus A H, bachelor in veterinary science plus animal husbandry. इस कोर्स के बारे में काफ़ी लोगों को पता होगा कि ये कोर्स बेसिकली अगर हम देखते हैं तो ये जो पेट्स होते हैं, जो एनिमल्स और जो बर्ड्स होते हैं, इनके डॉक्टर्स को ये वेटनरी डॉक्टर्स बोलते हैं India के अंदर। ये कोर्स की भी ड्यूरेशन टोटल एम बी बी एस की तरह है कि लाइक ये कोर्स भी साढ़े पाँच साल का कोर्स है, साढ़े चार साल की थ्योरी है और एक साल की इंटर्नशिप प्रोग्राम रहता है इसके अंदर। और India में टोटल अगर हम देखते हैं तो तीन हज़ार से कम सीटें हैं बी वी एस सी की, और मैक्सिमम जो सीट्स हैं वो नाइन्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा सीट्स गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में है। तो जिसकी वजह से इस कोर्स में भी एडमिशन लेने के लिए बच्चों को like top twenty thousand, twenty five thousand students के अंदर आना होता है। तो हायर रैंक्स चाहिए होती है एक तरह से अगर हम बात करें पाँच सौ या चार सौ अस्सी, चार सौ सत्तर के आसपास का स्कोर चाहिए होता है अगर वो बी वी एस सी करना चाहते हैं। और इसकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोग्राम है ये भी काफ़ी कम है। इसमें एडमिशन लेने के लिए बच्चों को NEET का एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना पड़ता है और उसके बाद दो तरह की काउंसलिंग होती है। एक होती है आपकी ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग जो कि ए आई पी टी की, की वेबसाइट के ऊपर होती है, जिसमें पंद्रह परसेंट की सीटों की काउंसलिंग होती है, और दूसरा स्पेसिफिक स्टेट वाइज काउंसलिंग होती है। आप जिस भी स्टेट के हैं अपने स्टेट में आप काउंसलिंग करा सकते हैं रिमेनिंग की सीटों के लिए। सीटें काफ़ी कम होती है, काफ़ी डिमांडिंग इसको स्कोर है, ये कोर्स है और काफ़ी अनलिमिटेड स्कोप है इसके अंदर, स्ट्रीम स्कोप है इसके अंदर। तो काफ़ी अच्छा कोर्स है स्टूडेंट के लिए B V S C plus A H animal husbandry. B V S C plus A H के बाद अगर हम दूसरा कोर्स देखते हैं तो निकल के आता है B D S, bachelor in dental surgery. तो जैसा कि ये कोर्स के बारे में काफ़ी लोग जानते होंगे, काफ़ी अच्छा कोर्स है डेंटल फील्ड के लिए, डेंटिस्ट्री का ये कोर्स है। इसमें अगर हम बात करते हैं तो हमारे जॉज और टीथ का, का सारा इसमें एजुकेशन रहता है। तो काफ़ी अच्छा स्कोप है उन बच्चों के लिए जिनके पास एक अच्छी नॉलेज है और ख़ासकर वो बच्चे जो बी डी एस करने के बाद अपना एम डी एस परस्यू करते हैं। Because India में आज की डेट में अगर हम देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बी डी एस डॉक्टर्स हैं, तो उनको एक तरह से प्रॉब्लम होती है थोड़ा सा लाइफ में सक्सेस पाने के लिए। बट जो बच्चे एम बी डी एस करने के बाद एम डी एस भी करते हैं, एम डी प्रोग्राम भी इसके आगे कंटिन्यू करते हैं और एक प्रॉपर वे से एक नॉलेजेबल पर्सन होते हैं, ऐसे स्टूडेंट्स को देखा गया है रिसेंट सर्विस में कि इनको जॉब को लेके या कैरियर ग्रोथ को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो बी डी एस एक अच्छा विकल्प रहेगा आप लोग के लिए अगर आप एम बी बी एस में एडमिशन नहीं ले पाते हैं due to higher fees. B D S की काउंसलिंग भी आपकी एम बी बी एस के साथ ही की जाती है। इसमें भी एडमिशन लेने के लिए आपको NEET में क्वालिफाई होना पड़ता है। इसकी <clears throat> में भी आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज होते हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज होते हैं, ऑल इंडिया कोटा <clears throat> की गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की काउंसलिंग होती है, स्टेट की बी डी एस काउंसलिंग होती है, इन सब गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको हैवी स्कोर्स की ज़रूरत होती है, लगभग 500 या 500 से ऊपर का स्कोर लगता है NEET में। कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जिनका कट ऑफ थोड़ा नीचे जाता है तो वहाँ पे 450, 440, 470 पे भी हो जाता है। जैसे कि हम छत्तीसगढ़ का एग्जाम्पल ले लेते हैं, वेस्ट बंगाल का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये त्रिपुरा का एग्जाम्पल ले लेते हैं, और जम्मू कश्मीर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। और बाकी जहाँ पे कट ऑफ ऊपर जाता है, जैसे दिल्ली हो गया, आपका उत्तर प्रदेश हो गया, यहाँ पे 500 से ऊपर का स्कोर लगता है बीडीएस गवर्नमेंट कॉलेज लेने में भी। बट इसके बाद अगर हम बात करते हैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में, अगर आपको अच्छी तरह से काउंसलिंग करना आता है तो आप 300, 250, 200 के स्कोर पे भी आप आसानी से बीडीएस में एडमिशन ले सकते हो through the NEET online counselling. BDS के लिए जो कॉलेजेस होते हैं वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज होते हैं, स्टेट के अपने प्राइवेट मेडिकल कॉलेज होते हैं, और भारत के अंदर जो टोटल 38 डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ भी बीडीएस का प्रोग्राम कराती हैं, तो डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म रहेगा आपके लिए अगर आप बीडीएस में अपना कैरियर को आगे बढ़ाना चाहते हो। तो यहाँ पे हमने देखा कि बीबीएससी और उसके बाद हमने देखा बीडीएस। बीडीएस के बाद हम नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं तो वो उस कोर्स का नाम है BASLP, bachelor in audiology and speech therapy and pathology. ये काफ़ी अच्छा इमर्जिंग कोर्स निकल के आ रहा है पिछले 3-4 सालों में, बिकॉज इसकी डिमांड डे बाय डे बढ़ती जा रही है। डॉक्टर्स की क्वांटिटी इसमें काफ़ी कम है, अभी इंडिया में काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर्स की डिमांड है, काफ़ी ज़्यादा स्कोप है इसके अंदर इंडिया के अंदर, और अगर आप इंडिया के बाहर भी सेटल होना चाहते हो तो अब्रॉड में भी काफ़ी अच्छा स्कोप है। इसको करने के बाद आप गवर्नमेंट डॉक्टर भी बन सकते हो, प्राइवेट डॉक्टर भी बन सकते हो, काफ़ी मल्टीनेशनल हॉस्पिटल में भी अपनी सर्विस दे सकते हो, सेल्फ क्लिनिक भी कर सकते हो। ज़्यादातर बी बी एस सी डॉक्टर्स की जो आपकी जो ज़रूरत होती है वो जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, एक्चुअली आज की डेट में ज़्यादातर प्री मैच्योर जो बेबीज़ होते हैं उनमें आपको सुनने में और बोलने में प्रॉब्लम आती है, या जो बुजुर्ग सीनियर सिटीजन्स लोग होते हैं जिनको हकलाने की प्रॉब्लम होती है, स्टैमरिंग की प्रॉब्लम होती है, या उनके सुनने में प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए ये डॉक्टर होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं ऑडियोलॉजी एंड स्पीच थेरेपी। तो बी एस एल पी भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। इंडिया में ज़्यादातर कुछ गवर्नमेंट की भी सीटें हैं बी एस एल पी की, और मैक्सिमम जगह पे प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं जहाँ पे ये कराते हैं। मणिपाल जैसे बड़े-बड़े कॉलेजेस भी इसको कोर्सेज को कराते हैं। इसकी जो एनुअल जो ट्यूशन फीसेज हैं, इसकी जो एनुअल ट्यूशन फीसेज रहेंगी आपकी बी एस एल पी की, वो सब इंस्टीट्यूट की अलग-अलग रहती है। कहीं पे 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख रुपए के आसपास फीसेज हैं। तो अगर आप टोटल कॉस्ट ऑफ एजुकेशन देखते हो बी एस एल पी कोर्स का, तो बी एस एल पी कोर्स का जो भी कॉस्ट ऑफ एजुकेशन है that is also very low, ठीक है। 15 लाख, 20 लाख, 10 लाख रुपए में कोर्स हो जाता है। इसके ऊपर आने वाले टाइम में ACS एक प्रॉपर सेशन देगा जिसमें आपको बी एस एल पी के कॉलेजेस के बारे में और पूरा तरह से प्रोसेस बताया जाएगा कि बी एस एल पी में कैसे एडमिशन लिया जा सकता है। तो बी एस एल पी एक अच्छा ऑप्शन है, एक अच्छा विकल्प है उन स्टूडेंट्स के लिए जो मेडिकल फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं। तो आप अगर आपके पास अभी टाइम है तो आप बी एस एल के ऊपर, बी एस।
के ऊपर भी रिसर्च कर सकते हो और इस कोर्स को भी लेके अपनी कैरियर जर्नी स्टार्ट कर सकते हो। होपफुली आपको बहुत ही अच्छी इसमें प्रोग्रेस मिलेगी बी एस एल पी के अंदर। बी एस एल पी के बाद हम नेक्स्ट कोर्स के ऊपर आते हैं, कोर्स नंबर फाइव के ऊपर आते हैं।
और सर हमारे भारत सरकार द्वारा sir counselling का कंडक्ट किया जाता है।
कोर्स नंबर फाइव है हमारा B A M S, bachelor in Ayurvedic medical science. ये काफ़ी ओल्ड एशियन मेडिकल साइंस है, एक कंप्लीट मेडिकल साइंस है और इसका पिछले चार पाँच सालों में अगर हम देखते हैं तो पिछले चार पाँच सालों में बी एम एस डॉक्टर्स की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट आ रही है। Because अगर हम देखते हैं पिछले चार पाँच सालों में सोशल मीडिया का एक्सपेंशन बहुत ज़्यादा हुआ है और सोशल मीडिया की वजह से पीपल्स को, लोकल सिटीजन्स को India में और India के बाहर के भी डिफरेंट कंट्रीज़ में जो आयुर्वेदा है, जो नेचुरल वे से जो इलाज होता है, because हमारा जो बॉडी है जिसके जो सारे एलिमेंट्स हैं ये सब नेचर से ही बने हैं, तो इसके फ़ायदे पता चल रहे हैं।
थोड़ा सा सर आप बता दीजिए सर हमारे यहाँ सर एमबीबीएस का सर कॉन्ट्रैक्ट है सर गवर्नमेंट का प्राइवेट तो सर सर हाँ जी सर करा दीजिए सर।
तो इसका जो बी एम एस की जो रिक्वायरमेंट आ रही है काफ़ी अच्छी तरीके से आ रही है। तो बी एम एस में अगर हम अभी की डेट में देखते हैं तो फोर बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री है India में और दो हज़ार इक्कीस तक बोला जा रहा है कि ये तेरह बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री हो जाएगी। तो अनलिमिटेड स्कोप आ रहा है।
नहीं सर जब मास्टर हमारा सर
बट अगर आप लोग के माइंड में लेके ऐसा कुछ डॉट है कि लाइक बी एम एस में स्कोप नहीं है, तो फ्रेंड्स देखिए दो टाइप की एनर्जीज होती हैं, दो टाइप के लोग होते हैं, पॉजिटिव एंड निगेटिव।
सर सर हमारा कॉलेज सर आप दिल्ली हाँ हरियाणा
अगर किसी ने अपनी फील्ड में प्रॉपर वे से मेहनत नहीं कर रखी है, अगर नॉलेज नहीं लेके रखी है और कोई अपनी तरफ से पूरी लाइक <clears throat> मेहनत नहीं करता है, तो बट ऑब्वियसली बात है उसको सक्सेस ऐसे नहीं मिलती है।
और सर
बट ऐसे डॉक्टर्स को अगर आप देखोगे जिनके पास अच्छी नॉलेज है, बी एम एस करके उन्होंने एम एस भी किया इसके अंदर और अच्छी नॉलेज के साथ पब्लिक में सर्व कर रहे हैं, वो आज की डेट में M B B S doctor से भी ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं।
सर स्कूल क्या है?
बी एम एस करने के बाद आप एक गवर्नमेंट डॉक्टर बन सकते हो, प्राइवेट डॉक्टर बन सकते हो, सेल्फ क्लिनिक कर सकते हो, अपनी एक फार्मा कंपनी लॉन्च कर सकते हो।
सर हमारा तो पिछले साल सर तेरह हज़ार करीब पंद्रह लाख सर छुट्टी थर्टी लाख और कॉलेज की सीट आपको मालूम ही है सर सर
बहुत अच्छा स्कोप है इसके अंदर, एक पब्लिक के लिए एक अच्छे स्पीकर्स बन के आ सकते हो। तो बी एम एस में एक अच्छा पोटेंशियल है। बी एम एस करने के लिए गवर्नमेंट कॉलेजेस भी होते हैं और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस भी होते हैं।
अब सर आपका बेटर है
इसमें भी एडमिशन लेने के लिए आपको NEET क्वालिफाई करना पड़ेगा। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में लो कट ऑफ पे एडमिशन हो सकता है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, ढाई सौ, दो सौ जैसे कट ऑफ होते हैं इस पर एडमिशन हो सकता है।
गवर्नमेंट करा बेस्ट ऑप्शन
और अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करते हैं तो India का सबसे बड़ा बी एम एस का जो कॉलेज है that is B H U Banaras Hindu university, ये लोकेटेड है बनारस शहर में, उत्तर प्रदेश के।
हमारा सर दिल्ली होता है सर सर।
बी एच यू में पाँच सौ से ऊपर का स्कोर लगता है एडमिशन लेने के लिए। एन आई ए काफ़ी बड़ा कॉलेज है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा जो कि आपका राजस्थान के अंदर पड़ता है, तो ये काफ़ी अच्छा कॉलेज रहेगा आपका for doing a B M S.
सर जो जनरल एंट्रेंस में से
तो बी एम एस की जो ड्यूरेशन होती है ये भी आप एम बी बी एस की तरह साढ़े पाँच साल की होती है। साढ़े चार साल की थ्योरेटिकल नॉलेज दी जाती है आपको कॉलेज में और एक साल की इंटर्नशिप होती है।
सर आप कौन से स्टेट बिलोंग करते हैं?
फीसेस आप लोग को साढ़े चार साल की पे करनी होती है। तो बी एम एस आपके पास एक अच्छा ऑप्शन रहेगा अगर आप साल दो हज़ार उन्नीस के अंदर अपना <clears throat> like admission लेना चाहते हो किसी भी मेडिकल फील्ड के अंदर, तो B M S is a very healthy option.
जो ऑप्शन हमारे पास बात नहीं करते
B M S के ऊपर हम काफ़ी जोर देते हैं because B M S एक India की साइंस है और काफ़ी पोटेंशियल साइंस है।
ठीक है, आज की डेट में अगर हम देखते हैं तो बीएमएस का एक्सपेंशन जैसे कि यूरोप जैसी कंट्रीज़ में, अमेरिका में भी इसका काफ़ी ज़्यादा प्रचार हो रहा है।
बाकी सब उसको
इंडिया से जो डॉक्टर्स पढ़ के गए हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा <clears throat> लाइक इसके लाइक इसका प्रचार कर रहे हैं और छोटे-छोटे शॉर्ट टर्म कोर्सेज भी पढ़ाए जा रहे हैं और वहाँ के भी लोग जो हैं यूरोपियन लोग भी इसमें काफ़ी इंटरेस्ट ले रहे हैं बिकॉज उनको इसके बेनिफिट पता है कि बीएमएस के क्या हैं। और बीएमएस कोर्स केवल इंडिया के अंदर नहीं चलता है, एशिया के डिफरेंट पार्ट्स में चलता है। श्रीलंका के अंदर, नेपाल के अंदर, इंडिया के अंदर, कुछ जगह पे जापान के अंदर भी ये बीएमएस का कोर्स चलता है। तो बीएमएस के अंदर काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है। बीएमएस के बाद अगर हम जो नेक्स्ट कोर्स के बाद में करते हैं, कोर्स नंबर सिक्स की बात करते हैं, तो नंबर सिक्स पे आता है हमारा B H M S, bachelor in homeopathic medical science. Homeopath जैसे कि लोगों को पता है, होम्योपैथ भी साढ़े पाँच साल का कोर्स है with one year of internship और four, four point five years of theoretical knowledge. काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है। अगर आप इसमें एक नॉलेजेबल स्टूडेंट बन के चलते हो तो इसके अंदर बी एम एस के, बी एच एम एस के अंदर भी <clears throat> काफ़ी अच्छा स्कोप है। काफ़ी लोगों का बी एच एम एस के ऊपर, होम्योपैथी के ऊपर काफ़ी अच्छा ट्रस्ट है। तो बी एच एम एस भी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। B H S, B H M S के अंदर भी गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों तरह के कॉलेजेस होते हैं और इसमें भी एडमिशन लेने के लिए प्योरली आपको NEET क्वालिफाई होना ही ज़रूरी है।
गवर्नमेंट ने पेनल्टी काटी है।
इसके बाद अगर हम नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं, course number seven, that is B U M S, bachelor in Unani science in medical science. तो जो बैचलर इन यूनानी साइंस है, इसको करने के लिए क्लास ट्वेल्थ में आपके पास उर्दू सब्जेक्ट होना कंपलसरी है। इसमें एडमिशन ले-, लेने के लिए आपको NEET में क्वालिफाई होना ज़रूरी है। इसके अंदर कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेस भी आते हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज भी आते हैं। एक अच्छा रूरल एरिया में इसकी एक अच्छी पकड़ है, ठीक है, और जैसे मुस्लिम ट्राइब्स एरिया है उसके अंदर भी अच्छी पकड़ है। तो अभी इसके अंदर भी काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है। अगर आप बी यू एम एस करना चाहते हो तो बी एम एस भी आपके, बी यू एम एस भी आपके लिए कैरियर ऑप्शन है। ये जितने भी कोर्सेज़ की अगर हम बात करते हैं, जैसे कि B M S, B H M S, B U M S, B S S M S, B N Y S, ये सब नेचर से संबंधित कोर्सेज है, इसलिए इनमें हमेशा एवरग्रीन पोटेंशियल रहता है। बस डिपेंड करता है कि आपके पास कैसी स्किल्स हैं। आपके पास एक नॉलेजेबल पर्सन भी बनना है, बिकॉज एक डॉक्टर के पास केवल डिग्री लेना ही से कुछ नहीं होता है, डिग्री भी लेनी है, at the same time degree के साथ साथ हमको एक अच्छा स्किलफुल नॉलेज पर्सन भी बनना है, और नॉलेज के साथ साथ आज के एरा में कंपटीशन देने के लिए, कंपटीशन को फेस करने के लिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करना ज़रूरी है। आप लोग डॉक्टर्स तो बन रहे हो, साढ़े पाँच साल के बाद जब आप डॉक्टर्स बन के निकलोगे तो उस समय फ्रेंड्स जो आपकी जो टेक्नोलॉजी का जो एक्सपेंशन हो रहा है आज की डेट में, ये सोशल मीडिया का एक्सपेंशन हो रहा है, इस पर आपको मैक्सिमम आपका जो कस्टमर है इसी के ऊपर मिलेगा, आपके जो पेशेंट्स हैं, जो क्लाइंट्स हैं, इसी के ऊपर मिलेंगे। तो आपको टेक्नोलॉजी साथ में आपको टेक्नोलॉजी का भी यूज़ काफ़ी अच्छी तरह से सीख लेना चाहिए। जो हम लोग फ़ोन और गैजेट्स में टाइम यूज़ करते हैं तो उसमें अगर हम कुछ प्रोडक्टिव सीखते हैं तो वो हमारे ही काम के लिए आएगा। बिकॉज आने वाले टाइम में जैसा कि सर्वेस बता रहे हैं कि 2015 के, के आसपास, सॉरी, 2025 के आसपास 70% से ज़्यादा जो आपको क्लाइंट्स मिलेंगे, जो पेशेंट्स मिलेंगे, you will be getting the clients on the social media. So इसके ऊपर भी काफ़ी ध्यान दीजिएगा अगर आपको अच्छी करियर ग्रोथ चाहिए तो।
हमने बात कर ली B U M S.
तो सर बच्चा लास्ट
B U M S के बाद एक कोर्स आता है सिद्धा का, bachelor in Siddha medical science.
सर।
ये कोर्स खा, खास कर अगर आप देखा जाए तो ये साउथ इंडिया के काफ़ी की एक ये साइंस है और ये साउथ इंडिया में ज़्यादा चलता है।
आप अगर किसी भी तो हमारे हमारा आपको सर हो ही जाएगा सर आप
साउथ इंडिया में काफ़ी लोग इसको इस कोर्स के ऊपर ट्रस्ट करते हैं। और साउथ इंडिया में अगर हम बात करते हैं, तेलंगाना की बात करते हैं, कर्नाटक की बात करते हैं, आगे आप चेन्नई की बात करते हैं, तो इन सब जगह पे काफ़ी ज़्यादा इस, इस कोर्स चलता है सिद्धा मेडिकल साइंस।
और
ये काफ़ी अच्छा कोर्स है और इसके मैक्सिमम कॉलेजेस भी उधर हैं।
ज़्यादा
तो इसमें भी एक अच्छा कैरियर लाइक अगर आप एक रीजन में बन के रहना चाहते हो, अपने रीजन में लिमिटेड रहना चाहते हो और साउथ इंडिया से बिलोंग करते हो, then bachelor in Siddha is also a very good course if you want to become a doctor.
ठीक है मैंने सर पहले
ये जितने भी कोर्सेज की बात करी अभी तक हमने स्टार्टिंग से लेके, इन सब के आगे डॉक्टर की डिग्री मिलती है। ये सारे डॉक्टर के प्रोग्राम हैं। काफ़ी लोगों के अंदर एक जो मिथ है ना दिमाग के अंदर कि एमबीबीएस करेंगे तो तभी हम डॉक्टर बनेंगे, ये सिर्फ आपका एक वहम है।
सर आप है सर
ये वहम इसलिए मार्केट में फैलता जा रहा है बिकॉज कोचिंग इंडस्ट्री में जैसे स्टूडेंट जाता है उनको MBBS, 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 सुबह शाम दिन रात आप लोग इस वर्ड को सुनते रहते हो एमबीबीएस, एमबीबीएस।
सर आप आपका एक बार एक बार तो आपका मैं दोबारा
तो पिछले अगर हम बात करते हैं 10-12 साल में एमबीबीएस का प्रचार बहुत ज़्यादा हुआ है इंडिया में, मार्केटिंग बहुत ज़्यादा हुई है, इसलिए ये माइंड में ये वर्ड बैठ गया एमबीबीएस। बट एक डॉक्टर बनने के लिए apart from MBBS there are very various course, बहुत सारे कोर्सेज हैं।
अपना लास्ट
लोगों के अंदर इसकी अवेयरनेस नहीं है, ठीक है। अगर आप इसकी अवेयरनेस फैल, अगर फैलती है तो आने वाले टाइम में एमबीबीएस का क्रेज़ थोड़ा सा नीचे जाएगा और इनका क्रेज़ थोड़ा सा ऊपर से जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे बात कर ली यूनानी साइंस की, इसके बाद हमने बात कर ली सिद्धा की, आठ कोर्स हो गए अभी तक, और हम नाइन कोर्स पे आते हैं तो that is B N Y S, bachelor in naturopathy and yogic science.
Eight three nine one eight six nine.
ये भी आपका एक नेचर से रिलेटेड कोर्सेज है, bachelor in naturopathy and yogic science. जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा है, इसमें नेचुरोपैथी नेचर के, के द्वारा इलाज कैसे किया जाता है, कैसे आपका रहन सहन होना चाहिए, कैसे आपको खाना पीना चाहिए, कैसे आपकी रूटीन लाइफ होनी चाहिए, ये सब और योगिक साइंस के बारे में सिखाया जाता है।
Sir अभी आपका ठीक है।
इसको करने वाले डॉक्टर आयुर्वेदा की मेडिसिन को भी प्रेस्क्राइब कर सकते हैं।
सर एक
काफ़ी अच्छा कोर्स है, काफ़ी इमर्जिंग कोर्स है, बिकॉज आजकल में सोशल मीडिया का एक्सपेंशन होने के बाद इसकी अवेयरनेस काफ़ी तेज़ी से फैल रही है। अगर आपको लाइक जॉब मिलने में प्रॉब्लम हो रही है, देखिए इंडिया में आज की डेट में अगर जॉब मिलने में प्रॉब्लम इसलिए हो रही है बिकॉज स्किल की ज़्यादा कमी है, तो आप अपनी एक सेल्फ में छोटी सी सही, कोई भी चीज़ छोटी से ही बड़ी होती है, तो आप छोटी सी अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हो, अपनी तरफ से उसकी मार्केटिंग स्टार्ट कर सकते हो। तो B N Y S is also going to be a play a very dominant role. ये तीन साल का ही कोर्स होता है, ये साढ़े पाँच साल का कोर्स नहीं होता है B N Y S. B N Y S करने के बाद भी आप अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सकते हो, it is also a doctor degree. इसके बाद हम नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं, that is B P T H, bachelor in physiotherapy.
सर आप आपको आपका हमें देना चाहिए आप सर सारा का
ये काफ़ी डिमांडिंग कोर्स है और आने वाले सालों में भी इसकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा बरकरार रहेगी और इसकी डिमांड कम नहीं होगी।
सर मुझे
इसके पीछे का रीज़न ये है कि आजकल की जो लाइफ है, जो रूटीन लाइफ है, बिकॉज टेक्नोलॉजी का एक्सपेंशन इतना ज़्यादा हो गया है कि आजकल का जो काम है वो बेसिकली अगर देखा जाए तो 80 परसेंट ह्यूमन बींग्स जो है वो अपने माइंड से काम कर रहे हैं, मेंटल लेवल यूज़ कर रहे हैं, बट फिजिकल लेवल कम होता जा रहा है।
नंबर प्लस सेवन डिस्कस। तो आपसे और जैसे आपको कॉल आना स्टार्ट हो जाएगा ये हमारा फ़र्स्ट फ़र्स्ट में हम आपको एप्लीकेशन
जैसे कि आज से 40 साल पहले, 50 साल पहले वाले इंडिया में फिजिकल इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा रहता था बॉडी में, बट आज की डेट में, आज के एरा में फिजिकल इन्वॉल्वमेंट कम होता जा रहा है।
ठीक है? तो सर हम लोग के लिए सबसे पहले हम दो
तो ऐसे में हमारी बोन्स में, इन सब चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और ऐसे में याद आती है एक ऐसे फिजियोथेरेपिस्ट की।
ये क्या है एक से फ़र्स्ट आपके पास है और
तो बी ये आपका जो बी पी टी एच प्रोग्राम है काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है इसके अंदर। इसके बाद आप गवर्नमेंट प्राइवेट डॉक्टर भी बन सकते हो, सेल्फ प्रैक्टिस भी कर सकते हो, और बी पी टी एच करने के बाद आप, अगर आप एम पी टी एच करते हो, मास्टर्स भी करते हो, तो काफ़ी अच्छा करियर स्कोप है, एक अच्छी सेटिस्फाइड लाइफ आप जी सकते हो।
आईडी कार्ड दूसरा आप चाहे तो छोड़ने बाद तो आपको सबसे पहले है वो लेकर आते हैं।
कोर्स भी ज़्यादा महंगा नहीं है, बारह पंद्रह लाख रुपए में आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से कर सकते हो। ये सारे कोर्सेज डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में भी कराए जाते हैं, तो काफ़ी अच्छा कोर्स रहता है। और इसमें एक कोर्स आता है कि आपका नर्सिंग में आता है। तो नर्सिंग अगर आप करना चाहते हो, देखिए इसमें नर्स में जैसे नाम से पता चलता है कि नर्सिंग में आप किसी भी हॉस्पिटल के अंदर नर्सेस की डिमांड बहुत तेज़ी से आ रही है, जैसे मल्टीनेशनल हॉस्पिटल बढ़ते जा रहे हैं, तो आप नर्सिंग का कोर्स कर सकते हो। आपको किसी भी हॉस्पिटल के अंदर आसानी से नर्स की जॉब मिल जाएगी। इसमें स्टार्टिंग तो हमारी पंद्रह हज़ार सौ अठारह हज़ार के आसपास होती है, बट जैसे जैसे आपके पास एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है तो आपका इसमें लाइक सैलरी भी बढ़ती जाती है। तो अगर आप एक लाइक मिडिल लाइफ जीना चाहते हो तो नर्सिंग का भी कोर्स काफ़ी अच्छा रहेगा, तो आप नर्सिंग का भी आपके पास एक ऑप्शन रहता है। और अगर सपोज़ कर लिए कि लाइक आप एक बिजनेस माइंडेड है, आप चाहते हो कि लाइक हम एक केमिकल मेडिकल स्टोर खोलते हैं, फार्मा, फार्मा का काम करते हैं, तो ऐसे में एक कोर्स बाहर निकल के आता है जिसका नाम है बैचलर इन फार्मेसी, जिसको बी फार्मा बोलते हैं। तो बी फार्मा का भी गवर्नमेंट और मेडिकल कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज दोनों टाइप के कॉलेज होते हैं। तो आप बी फार्मा कर सकते हो। बी फार्मा करने के बाद आपको फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ में जॉब भी मिल जाती है, प्राइवेट कंपनीज़ में, और आप अपनी खुद का फार्मास्यूटिकल स्टोर भी खोल सकते हो। तो B pharma is also a very good career option in front of you guys. और इन सब कोर्सेज के बाद भी अगर कोई बंदा है कि लाइक वो रिजिड है कि लाइक मेरे को एम बी बी एस ही करना है, बट इंडिया में एम बी बी एस नहीं कर पा रहा हूँ because of the high cost of education, तो ऐसे में आपके सामने एक और ऑप्शन निकल के आता है जिसका नाम है कि आप इंडिया के बाहर जाके एम बी बी एस कर सकते हो। ठीक है, you can go any in some other countries और वहाँ से जाके आप कर सकते हो। तो इसमें आप देखो कि एम बी बी एस अब्रॉड का भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे विकल्प रहेगा। बट जैसे ही हम बात करते हैं एम बी बी एस अब्रॉड की, तो कुछ क्वेश्चन हैं जो हमेशा माइंड में चलते हैं, वो बाहर निकल के आ जाते हैं कि एम बी बी एस अब्रॉड से तो कर लेंगे, लेकिन बाहर अच्छे यूनिवर्सिटीज़ हैं कि नहीं है, क्या है कि नहीं है, और आने के बाद हम स्क्रीनिंग टेस्ट को क्वालिफाई कर पाएंगे कि नहीं। M, इस M B B S abroad 2019 के नाम से ACS ने ऑलरेडी अपना एक सेशन दिया है। आप ACS M B B S abroad करके टाइप करो यूट्यूब पे तो वो आपके सामने सेशन आ जाएगा। अदरवाइज शॉर्ट में आपको बता देते हैं कि एम सी आई के स्क्रीनिंग टेस्ट की जैसी बात निकल के आती है, ये एम सी आई का स्क्रीनिंग टेस्ट साल 2002 में इंट्रोड्यूस हुआ था। उस समय पासिंग रेट था सिर्फ 2%। तो इन पिछले 16 सालों के अंदर ये 2% से बढ़ते बढ़ते 21% तक आ गया है। और अब जो गवर्नमेंट ने जो नई गाइडलाइंस लगाई हैं 2019 में कि अब ओनली NEET क्वालिफाई बच्चा ही इंडिया से बाहर जाके एम बी बी एस कर सकता है, तो इसको करने के बाद ये पासिंग रेट 40% तक निकल के आ जाएगा, बिकॉज अब एक पोटेंशियल स्टूडेंट बाहर जाएगा। तो अगर आपके अंदर पोटेंशियल है, आपने NEET को क्वालिफाई किया है, तो आसानी से आप एम सी आई के स्क्रीनिंग टेस्ट को भी क्वालिफाई कर सकते हो। क्वालि-।
इसको हवा मत बनाइए आप, इसको ज़्यादा से पैनिक मत लीजिए कि एमसीआई का स्क्रीनिंग टेस्ट बहुत टफ होता है। इसमें 50 परसेंट नंबर लाने होते हैं। और अगर हम इंडिया के NEET के एग्ज़ाम की बात करें और बात करें कि कितने परसेंट बच्चा इंडिया में 50 परसेंट Exam NEET के एग्ज़ाम में लेके आता है, यानी कि 720 में 360 कितने परसेंट बच्चे लेके आते हैं, तो आप सरप्राइज हो गए इंडिया में भी सिर्फ 18 से 20 परसेंट बच्चे ही हैं जो 360 का लेवल तोड़ते हैं। क्वालिफाई तो बहुत बच्चे होते हैं लेकिन वो 200, पौने दो सौ, ढाई सौ ऐसे नंबर आते हैं। तो जो आपका एमसीआई का जो लेवल है और जो NEET का लेवल है दोनों एक सेम ही है। तो आप अच्छे यूनिवर्सिटीज़ में जाते हो, अच्छी तरह से मेहनत करते हो तो आसानी से आप एमसीआई के टेस्ट को भी क्रैक कर सकते हो। और अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको स्टार्टिंग में लेना पड़ता है। ज़्यादातर स्टूडेंट्स गलती क्या कर देते हैं, वो सोचते हैं पहले चलो इंडिया की काउंसलिंग देख लेते हैं और लास्ट में अगर इंडिया में नहीं होता है तो फिर अब्रॉड चले जाएंगे, उसमें क्या है। बट यहीं पे ये गलती हो जाती है, because जैसे इंडिया में काउंसलिंग जैसे जैसे आगे बढ़ती है अच्छे कॉलेजेस में सीट फिनिश होती जाती है। सेम पैटर्न पूरा ये यूनिवर्सल पैटर्न है। तो इसी मोड पे बाहर भी आपका होता है कि जो अच्छे यूनिवर्सिटीज़ होते हैं, जो पुरानी यूनिवर्सिटीज़ हैं, डेढ़ सौ साल पुरानी, दो सौ साल पुरानी, ढाई सौ साल पुरानी यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पर सीटें ख़त्म हो जाती है जब आप लोग लास्ट में जाते हो। और लास्ट में वही कॉलेज में आप लोग का एडमिशन हो पाता है जहाँ पर सीटें बची हुई हैं। तो अगर आप अब्रॉड में जाना चाहते हो तो आप अब्रॉड के लिए भी स्टार्टिंग में एडमिशन देखो। तो यहाँ पे हमने बात करी 14 डिफरेंट कोर्सेज़ के बारे में। यहाँ पे इतना ज़्यादा बच्चा है, 15 लाख बच्चा है NEET का एग्जाम दे रहा है। तो यहाँ पे हमने बात करी not only M B B S, M B B S के साथ 14 ऐसे कोर्सेज़ के बारे में जिसको करने के बाद एक आप लाइफ में एक अच्छे सक्सेसफुल पर्सन बन सकते हो और अपनी करियर जर्नी को स्टार्ट कर सकते हो। और लास्ट में कुछ बच्चे जो है लास्ट में एक डिसीजन है कि लाइक काफ़ी लोग ऐसा एक डिसीजन ले लेते हैं बिकॉज एक काफ़ी पुरानी परंपरा चली आ रही है इंडिया में, ट्रेडिशनल परंपरा चली आ रही है कि नहीं होगा तो हम बीएससी कर लेंगे, ठीक है। तो अगर आप किसी भी रीज़न से अगर बीएससी भी कर रहे हो तो बीएससी का स्कोप आज की डेट में डेड हो गया है, ठीक है। At the time of republic, जब इंडिया रिपब्लिक हुआ था तो उस समय ये बीएससी बहुत ज़्यादा चलता था। उस समय ऐसे प्रोग्राम चलते थे इंडिया में, बीए कर ले या बीएससी कर लिया। और बीएससी ज़्यादातर बच्चा जॉलोजी से, बायोलॉजी से, बॉटनी से, केमिस्ट्री से, इस तरह के सब्जेक्ट से ये करता था बीएससी। लेकिन आज की डेट में अगर आप सिंपल एक बीएससी करके रखे हो इन सब सब्जेक्ट्स में तो आपको जॉब ढूंढने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो अगर आपको बीएससी भी करना पड़ रहा है तो बीएससी के लिए भी कुछ अच्छे सब्जेक्ट्स आपको बताता हूँ, कुछ अच्छे कॉलेजेस बताता हूँ। एम्स जैसे कॉलेज भी, आईपी इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी जैसे कॉलेज भी, मणिपाल जैसे कॉलेज भी बीएससी को कराते हैं। लेकिन बीएससी के ऐसे ब्रांचेस लीजिए जो मेडिकल साइंस से रिलेटेड हैं, जहाँ पे आपको मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ने को मौका मिले, मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने को मिले। तो जो आपकी जो पीजी में जो ब्रांचेज रहती हैं, जो एमबीबीएस के बाद जो आपका जो नेक्स्ट लेवल आता है, जो पोस्ट ग्रेजुएट लेवल आता है, उसमें जो ब्रांचेज रहती हैं आपकी, जिस पे आपका स्पेशलाइजेशन रहता है, जो आपके सब्जेक्ट्स रहते हैं, जैसे आप ऐसे कर सकते हो कि BSc in radio diagnosis, BSc in ophthal, BSc in orthopaedic, BSc in general medicine, BSc in लाइक जनरल सर्जरी, इन सब सब सब्जेक्ट से B S C in cardio, B S C in dermatology, इन सब इनोवेटिव सब्जेक्ट्स आ गए हैं और ये सब कोर्सेज चल रहे हैं। ज़्यादातर बच्चों को इसके बारे में पता नहीं है। आप गूगल पर सर्च करोगे तो बिल्कुल आपको कॉलेजेस के बारे में पता चल जाएगा। तो बी एस सी भी करनी है तो ऐसे सब्जेक्ट से बी एस सी करिए जो इनोवेटिव है, जिसकी डिमांड है एक्चुअली। तो ये सब कोर्सेज अगर आप बी एस सी करते हैं तो आपको आसानी से किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर बहुत ईजिली जॉब स्टार्टिंग में ही मिल जाएगी, बिकॉज आपकी जो नॉलेज है वो <clears throat> उनकी रिक्वायरमेंट से मिलती जुलती है। इसलिए अगर आपको बी एस सी भी करना है तो इस तरह से कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। और ये था सारे डिफरेंट कोर्सेज जिसके बारे में आज के सेशन में हमको डिस्कस करना था। तो अगर आप किसी भी रीज़न से एम बी बी एस नहीं कर पा रहे हैं तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने आसपास देखिए, चारों तरफ काफ़ी अच्छे पोटेंशियल कोर्सेज हैं जिसको करने के बाद आप एक सक्सेसफुल लाइफ को जी सकते हैं और लाइफ में सक्सेस को इंजॉय कर सकते हैं। और अगर लाइक आप लोग को एडमिशन्स लेने में किसी तरह से प्रॉब्लम आ रही है, काउंसलिंग जैसे आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हमारे चैनल पे पूरी तरह से काउंसलिंग कराई जाती है। टाइम टाइम पे हम करियर गाइडेंस के बारे में बात करते रहते हैं, डिफरेंट कोर्सेज, डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बात करते रहते हैं, कैसे काउंसलिंग करनी है, ये सब बात करते रहते हैं। तो काफ़ी यूज़फुल कंटेंट मिलेगा आपको ACS के इस चैनल से। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। जैसे आपके पास कोई नोटिफिकेशन आता है, जो इन्फॉर्मेशन आपके काम की है वो आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद भी लाइक अगर आपको लाइक प्रॉब्लम हो रही है इस किसी भी तरह से कि कैसे सीट को लें, कैसे फिल्टर करें, क्या करना चाहिए, क्या स्ट्रेटजी बनाएं, तो उस कंडीशन में आप हमसे रजिस्टर्ड भी हो सकते हो, ACS की हमारी सर्विसेज भी ले सकते हो। देन एट दैट अगर आप सर्विस लेते हो तो at that moment time ACS will do your counselling और हम आपको गाइड करेंगे कैसे आपको एक प्रॉपर मेडिकल कॉलेज में अंदर जाना है, कैसे एक कोर्स के अंदर एडमिशन लेना है और जो गवर्नमेंट के गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए ऑथेंटिक वे से आप एडमिशन लेके कैसे अपनी करियर जर्नी स्टार्ट कर सकते हो। सो ये था आज का session. Thank you very much friends अपना यूजफुल टाइम देने के लिए। Keep smiling, keep learning, keep growing friends.